और ये विश्लेषण मैं चाहूंगा कि सभी लोग जरा ध्यान से देखना। आइए दो विद्यार्थियों की तुलना करके देखते हैं, विद्यार्थी ए विद्यार्थी बी, या ऐसा करते हैं विद्यार्थी राजू और विद्यार्थी मोहन, दो विद्यार्थी हैं। लाली भी रख देंगे, बट क्या है कि जेंडर गैप नहीं आना चाहिए कि ऐसा लड़की थी इसलिए ऐसा हुआ, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। तो राजू और मोहन दो यूपीएससी के विद्यार्थी तैयारी करने वाले विद्यार्थी हैं। राजू प्रतिदिन करंट अफेयर पढ़ रहा है, प्रतिदिन करंट अफेयर पढ़ रहा है, दो घंटे करंट अफेयर की तैयारी करता है राजू, और उसके पास एक बेहतरीन मास्टर है जो दो ढाई घंटे में करंट अफेयर बढ़िया कर देता है। दो घंटे उसके वो नोट्स बनाता है और बहुत बढ़िया तरीके से राजू ने चौदह सौ चालीस घंटे करंट अफेयर को दिए हैं, रिवीजन में और पाँच सौ घंटे दे दिए हैं, उन्नीस सौ नब्बे घंटे करंट अफेयर उसने रिवीजन किया है। लगभग दस बुकलेट, दस कॉपियां उसके पास करंट अफेयर की बन चुकी हैं। वह पीटी का एग्जाम देने के लिए जाएगा जिसमें सौ सवाल आते हैं। मोहन है, मोहन है तो थोड़ा सा बदमाश था ये बच्चा, इसने करंट अफेयर मान लेते पढ़ाई नहीं, इसने सोलह वीडियो तैयार कर लिए, सोलह वीडियो, सोलह वीडियो और मैगजीन पढ़ी थी बस इसने। इस बदमाश ने क्या की थी, मैगजीन पढ़ी थी, सोलह वीडियो और मैगजीन पढ़ी। ज्यादा से ज्यादा इतना बदमाश है ये कि पचास घंटे वीडियो के और मैगजीन के भी लगभग सौ घंटे की पढ़ाई और रिवीजन पचास घंटे का, दो सौ घंटे करंट अफेयर को दिए इसने। और इस दो सौ घंटों में जब ये भी सौ क्वेश्चनों का पेपर सॉल्व करने बैठा, अब करंट अफेयर के क्वेश्चन मान लेते हैं, खुदा न खास्ता मान लेते मान लेते मान लेते हैं मान लेते हैं बीस सवाल आ गए, जो कि अब आते नहीं, पिछले साल दो सवालों से ही औकात समझ में आ गई थी। बीस सवाल करंट अफेयर के आ गए। अब मुझे जरा एक बात ईमानदारी से बताना, केवल एक ही बात ईमानदारी से बताना कि राजू बीस सवालों में से कितने हल कर लेगा और मोहन कितने कर लेगा। तो आर और एम के आधार पर बताइएगा कि राजू के कितने सवाल सही होंगे और मोहन के सवाल कितने सही होंगे। केवल कमेंट्स करिएगा तेजी से, मैं आपके कमेंट्स के आधार पर निर्णय लूंगा, क्योंकि मैं अगर निर्णय लूंगा तो हो सकता है कि बातें कुछ और हो जाएगी। मैं उस पर भी आऊंगा अजय, फुल और फाइनल तैयारी करनी कैसे है, मैं उस पर भी आ जाऊंगा। राजू के कितने होंगे सही और मोहन के सही कितने होंगे।
बहुत बढ़िया। राजू के पंद्रह सही हो जाएंगे, राजू के ज्यादा सही होंगे मेरे हिसाब से, राजू के मेरे हिसाब से ज्यादा सही होंगे, राजू के मेरे हिसाब से ज्यादा सही होंगे, आप गलत कह रहे हैं। मेरे हिसाब से राजू के सवाल सही हो जाएंगे अठारह, अठारह। और मोहन बदमाश बच्चा है ये, इसके केवल दस सवाल सही होंगे। मोहन के केवल दस सवाल सही हुए क्योंकि उसने उतना करंट अफेयर पढ़ा नहीं था, उतना करंट अफेयर भाई नहीं पढ़ा था। तो अठारह सवाल राजू के सही हो गए और मोहन के दस सवाल सही हो गए। ठीक है। अब मोहन की मैंने दूसरी स्टडी देखी तो मोहन इस मामले में बड़ा इंटेलिजेंट निकला। मोहन ने अपने बाकी स्टैटिक सब्जेक्ट को बहुत ही ईमानदारी और मेहनत पूर्वक तैयार किया और मोहन प्रतिदिन स्टैटिक सब्जेक्ट को छह घंटे पढ़ता था और लगभग अठारह सौ घंटे उसने अपने सारे सिलेबस को बेहतर तरीके से कवर करने, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करने इसमें बिताए। और रिवीजन में भी इसको लगभग मान लेते कि और कुछ समय लग गया तो लगभग बाईस सौ घंटे राजू ने इसमें बिता दिए। इधर बेचारे के पांच छह घंटे तो इसी में निकल जाते थे, चार घंटे फिर रिवीजन के, तो लगभग दो से तीन घंटे की ये तैयारी कर पाता था। तीन सौ दिनों में लगभग तीन घंटे के हिसाब से नौ सौ घंटे, क्योंकि इसे बहुत पढ़ता था बेचारा मोहन, थोड़ा बदमाश था, कम पढ़ाई करता था, ये बहुत पढ़ता था। चार घंटे ये, फिर तीन घंटे, तो सात से आठ घंटे की तैयारी, और ये मोहन छह घंटे की तैयारी कर रहा है। अब इसने बाकी विषय भी तैयार किए। अब जरा मुझे बताइएगा कि अस्सी सवाल जो बच गए थे वो राजू के और मोहन के जो अस्सी सवाल बच गए थे, अस्सी सवालों के लिए मोहन ने लगभग बाईस सौ घंटे पढ़ा है, बाईस सौ घंटे, और अस्सी सवालों के लिए राजू ने केवल नौ सौ घंटे पढ़ा है। अब जरा एक बार और मुझे कमेंट्स करके बताइएगा कि राजू के कितने सही होंगे और मोहन के कितने सही होंगे। अब उन अस्सी सवालों में, उन अस्सी सवालों में मोहन के कितने सही हुए होंगे और राजू के कितने सवाल सही हुए होंगे। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। अब आते हैं, अब आते हैं आर के तीस, बिल्कुल बिल्कुल। अब आते हैं, ये जो राजू हैं ये अस्सी सवालों में ज्यादा से ज्यादा पूरी ताकत लगा दी, कुछ करंट अफेयर का और दिमाग लगाकर तो तीस सवाल कर पाया। और मुझे लगता है कि पचास सवाल इसके हाथ से जाने नहीं चाहिए अस्सी में से। अड़तालीस सवाल इसके सही हुए, साठ सवाल इसके सही हुए। इस विद्यार्थी ने कुल उन्नीस सौ और नौ सौ लगभग अट्ठाईस सौ से लेकर तीन हज़ार घंटे की तैयारी की और अड़तालीस सवाल तैयार किए। और मेरे इस बदमाश मोहन ने दो सौ और बाईस सौ लगभग चौबीस सौ घंटे की तैयारी की, चौबीस सौ घंटे की तैयारी की।
चौबीस सौ घंटे की तैयारी की। किसका रिजल्ट आया, कौन पास हुआ, ये इंपॉर्टेंट है। कौन पास हुआ ये इंपॉर्टेंट है कि किसने करंट अफेयर में ज्यादा सवाल हल कर दिए, ये इंपॉर्टेंट है। अब आप मुझे बताइए कि किसका रिजल्ट आया है इसमें से, मुझे आप खुद कमेंट्स करके बताइए कि आपको क्या लगता है कि इसमें रिजल्ट किस विद्यार्थी का आया होगा और किस विद्यार्थी के परिणाम आए होंगे। ये पीटी की बात नहीं कर रहा हूं मैं, ये तो पीटी नमूना है। जब ये विद्यार्थी पीटी में रुक गया है, तुम्हें लगता है कि मोहन का मेंस रुक जाएगा? क्योंकि मोहन ने बाईस सौ घंटे बाईस सौ घंटे मेंस को दिए हैं, जीएस को दिए हैं, जीएस को दिए हैं, आंसर राइटिंग को दिए हैं। क्या लगता है कि इस मोहन के जीवन में दुख आएगा? मोहन के जीवन में सतयुग में दुख नहीं आया, द्वापर सॉरी द्वापर युग में दुख नहीं आया, कलयुग में कहां से आ जाएगा? हो सकता है मेरी बात हास्यास्पद लगे, लेकिन मुझे एक बार जरूर बताइएगा, मुझे एक बार जरूर बताइएगा कि क्या बाईस सौ घंटे की तैयारी करने वाला व्यक्ति मेंस में तकलीफदायक होगा? इनका तो मेंस सोच ही नहीं सकते ना, क्योंकि ये तो यही रुक गए। इनका तो मेंस सोच ही नहीं सकते कि यही रुक गए। और कल्पना कर लो, कल्पना कर लो, कल्पना कर लो कि इनका भी पीटी निकल गया, आगे क्या? क्या करंट अफेयर के आधार पर आप इस बात का विवरण लिख देंगे कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के सामाजिक और आर्थिक परिणामों की तुलना में राजनीतिक परिणाम अधिक हुए थे? क्या इसका विवरण आप करंट अफेयर से ढूंढ पाएंगे? महिला सशक्तिकरण के अभी तक के प्रयासों पर एक विश्लेषणात्मक टिप्पणी कीजिए, क्या वह केवल वर्तमान की दो खबरों के आधार पर लिख दिया जाएगा? अब एक बार मुझे आप बता दीजिएगा कि सर आप यहां कुछ गलती कर रहे हैं, यहां पर आप बायस कर रहे हैं, मुझे ऐसी कोई बात बता दीजिएगा। जिसलिए मैंने आपसे कहा था कि आज की जो क्लास मैं लूंगा वो बिल्कुल निष्पक्ष होकर, इस बात से कोई लेना देना नहीं कि मास्टर weekly current अफेयर पढ़ाता है कि daily current अफेयर पढ़ाता है कि मंथली करंट अफेयर पढ़ाता है, बिल्कुल निष्पक्ष होकर निर्णय लेना है। मैंने आपके सामने पूरे दो केस स्टडी रख दिए हैं। अनअकैडमी का वार्षिक फीस जो बढ़ने का टाइम है, अगस्त के महीने में हर साल बैच प्राइस इंक्रीज होता है अनअकैडमी का, तो प्राइस बढ़े उसके पहले आप अपना सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। इस समय पचास प्रतिशत तक की छूट दी जा रही है आपको सब्सक्रिप्शन में। M K live refer code use करिए और डायरेक्टली पचास परसेंट तक का डिस्काउंट आप प्राप्त कर सकते हैं। एमके लाइव रेफर कोड जरूरी है इस पचास परसेंट डिस्काउंट के लिए।
साथ ही साथ अनअकैडमी का वादा है कि यदि आप चयनित होते हैं तो हम आपकी फीस पूरी तरह से रिटर्न कर देते हैं। यदि आपके अंदर काबिलियत है, आपको लगता है कि आप में सच में क्षमताएं हैं, तो आपको पूरा मौका दिया जा रहा है, आप चयनित हो जाइए किसी भी रैंक पर यूपीएससी में, आपको आपकी फीस लौटा दी जाती है। Annual Price Hike जैसे मैंने आपको बताया जल्दी है। प्रतिज्ञा बैच स्टार्ट हो चुका है पंद्रह जुलाई से, अभी इसमें डेमो क्लासेस चल रही हैं। हर एक शिक्षक अपने सिलेबस को बता रहा है, आपको बता रहा है उस विषय का इंपॉर्टेंस प्रॉपर, जिसको हम कहते हैं कि सिलेबस की कक्षाएं पंद्रह जुलाई से स्टार्ट हो जाएगी। हिस्ट्री शायद स्टार्ट होगा, लेकिन कक्षाएं अभी भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। आरंभ बैच टॉप एजुकेटर्स का बैच है, बहुत ही स्पेशल बैच है। M K live refer code use करिएगा, पूरे टॉप एजुकेटर्स की टीम के साथ आप इस बैच को प्राप्त कर सकते हैं। इस बैच में आपको सबसे, मतलब मैं कहूंगा कि बाइलिंगुअल क्लासेस मिलेगी, हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलेगी, और जीरो परसेंट इंटरेस्ट के साथ ई एम आई का ऑप्शन है। ऑप्शनल बैच भी आप ज्वाइन कर सकते।